थोड़ा धीरज रख, थोड़ा और जोर लगाता रहे। किस्मत के जंग लगे दरवाजे को खुलने में वक्त लगता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 31 जुलाई और आज के जितने भी Current affairs की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। इस वीडियो को लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। इस वीडियो के pdf फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको पूरे मंथ का एक साथ current affairs pdf file चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में बेल आइकन उसको भी प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे Current affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो Like करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ, और वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से और अंत तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस दोस्तों प्रतिवर्ष 30 जुलाई को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस 30 जुलाई को संयुक्त राष्ट्र द्वारा दुनिया भर में तस्करी का मुकाबला करने के लिए आयोजित किया जाता है, जो दुनिया भर में सरकारों को इस चिंता से निपटने के लिए समेकित और लगातार उपाय करने का आग्रह करता है। और दोस्तों यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस का इस बार का विषय क्या था, थीम क्या था 2018 का? इसका थीम था दोस्तों responding to the trafficking of children and young people. ठीक है, क्या था थीम एक बार फिर सुन लीजिए, responding to the trafficking of children and young people. इसके अलावा दोस्तों बता दें कि 2013 में सामान्य सभा ने वैश्विक कार्य योजना का मूल्यांकन करने के लिए उच्च स्तरीय बैठक आयोजित की और सदस्य देशों ने संकल्प को अपनाया और 30 जुलाई को मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस के रूप में नामित किया था। ठीक है, तो प्रतिवर्ष मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 30 जुलाई को। इसके अलावा दोस्तों संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव कौन है? ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है, सरल सा क्वेश्चन है लेकिन पूछ लेता है। तो वर्तमान महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस और इसका हेडक्वार्टर दोस्तों यूनो का वो स्थित है न्यूयॉर्क में। स्थापना कब हुई थी यूनो की? 24 अक्टूबर 1945 की स्थापना हुई थी और प्रतिवर्ष 24 अक्टूबर को स्थापना दिवस के अवसर पर ही स्थापना दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो और बात करें दोस्तों तीन मई की, तो प्रतिवर्ष तीन मई को विश्व प्रेस दिवस मनाया जाता है। विश्व प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तीन मई को। बात करें 22 मई की, तो प्रतिवर्ष दोस्तों 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? विश्व जैव विविधता दिवस। बात करें दोस्तों 12 नवंबर की, तो प्रतिवर्ष 12 नवंबर को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? राष्ट्रीय पक्षी दिवस। तो मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है प्रतिवर्ष तीस जुलाई को। ठीक है, इस वर्ष का थीम क्या था? Responding to the trafficking of children and young people. ठीक है, इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में जो है तो एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा लास्ट तक। और दोस्तों आप हमारे Current affairs के डेली वीडियो जरूर देखा करिए, क्योंकि मैं आपको Current affairs के साथ साथ जीके स्टैटिक पार्ट भी कवर कराता हूं। तो आपका लगभग सारा जीके का पार्ट यदि आप Current affairs के वीडियो डेली देखते हैं, आप डेली मॉर्निंग में पाँच से दस मिनट का समय निकाल कर जरूर देख लिया करिए Current affairs के वीडियो, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, जेवेलिन खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में कौन सा पदक जीता है? दोस्तों जेवेलिन खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, यानी ऑप्शन है राइट। देखो दोस्तों, जेवेलिन खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में साबो खेलों में अपने चीनी ताइपे प्रतिद्वंदी चाओ चुन चेंग को हराकर स्वर्ण पदक जीत लिए। किसको हराया इन्होंने? चीनी ताइपे प्रतिद्वंदी चाओ चुन चेंग। इसके अलावा दोस्तों नीरज ने फिनलैंड के लेपिन लहाती में आयोजित इवेंट में 85.6 मीटर तक भाला फेंका। कितना मीटर? 85.69 मीटर तक भाला फेंका, जहां वह एशियाई खेलों की तैयारी के हिस्से के रूप में प्रशिक्षण ले रहे हैं। इसके अलावा बता दें दोस्तों, चेंग ने 82.5 मीटर के साथ दूसरे स्थान पर प्राप्त किया है। ठीक है, तो जेवेलिन खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है और अपने चीनी ताइपे प्रतिद्वंदी चाओ चुन चेंग को हराकर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। और इन्होंने कितने मीटर तक भाला फेंका है? तो इन्होंने फेंका है 85.69 मीटर तक। और कहाँ पे आयोजित हुआ है? फिनलैंड में आयोजित हुआ है ये जो तो खेल। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य ने नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन जारी किया है? तो हाल ही में नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन किसने जारी किया है? जिसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए असम। ठीक है, असम ने। देखिए दोस्तों, असम ने एक जनवरी 2018 को पहला मसौदा जारी करने के साथ महीनों बाद नागरिकों के राष्ट्रीय रजिस्टर के अंतिम मसौदे को जारी किया है। ठीक है, सात महीने बाद जो है तो इन्होंने अंतिम मसौदा जारी किया। इसके अलावा बता दें आपको, तीन करोड़ के कुल आवेदक पूल में दो करोड़ नाम शामिल थे। हाल ही में जारी की गई सूची में हमारे 40 लाख लोगों को पीछे छोड़ दिया गया। ठीक है, ये दोस्तों एनआरसी है क्या, मतलब ये नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन है क्या, जान लीजिए। तो ये बता दें दोस्तों, नागरिकों का राष्ट्रीय रजिस्टर असम के भारतीय नागरिकों की सूची है। इससे 1951 में जनगणना के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में तैयार किया गया था। और अभी जो है तो 2018 की जो तो अपडेटेड लिस्ट में किसी व्यक्ति के नाम को शामिल करने के लिए उसे प्रस्तुत क्या करना होगा ये भी जान लीजिए। पहला नंबर, विरासत आंकड़ों का नाम का अस्तित्व और उसके साथ साथ उस व्यक्ति के साथ संबंध प्रदान करना जिसका नाम विरासत आंकड़ों में है। और ये असम में एनआरसी सत्यापन कैसे शुरू हुआ है ये जान लीजिए आप। तो ये शुरू हुआ है दोस्तों 2013 में सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के अनुसार असम में एनआरसी अपडेट की प्रक्रिया शुरू की गई थी। और आपको बता दें कि बांग्लादेश और अन्य आसपास के क्षेत्रों से अवैध प्रवासन के मामलों को कम करने के लिए एनआरसी अपडेट नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत और असम समझौते में बनाए गए नियम के अनुसार किया गया था। और इसमें किनको बाहर कर दिया गया है दोस्तों, तो इसमें जो है तो जारी किए गए अंतिम मसौदों एनआरसी से बाहर किए गए 40 लाख आवेदकों में से 3 लाख आवेदक को डी वोटर यानी संदिग्ध मतदाता जिन्हें नागरिकता साबित करने में विफलता के कारण वंचित कर दिया गया है। ठीक है, तो हाल ही में किस राज्य ने नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन जारी किया है? तो ये जारी किया है असम ने। ठीक है, आप बात असम की हो रही है तो यहाँ पे जो एक क्वेश्चन पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है कई एग्जाम्स में, काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो काजीरंगा नेशनल पार्क असम में स्थित है और ये किस लिए प्रसिद्ध है? एक सींग वाले गैंडा के लिए काजीरंगा नेशनल पार्क फेमस है। और यहाँ पे एक और राष्ट्रीय उद्यान है मानस राष्ट्रीय उद्यान, मानस नेशनल पार्क, ये भी असम में स्थित है। और एक क्वेश्चन तो काफ़ी बेसिक पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है, बिहू किस राज्य का नृत्य है? तो ये है दोस्तों असम का। ठीक है, असम का नृत्य है। बात करें असम की राजधानी तो दिसपुर है, गवर्नर है जगदीश मुखी, और सीएम की बात करें तो सर्बानंद सोनोवाल वर्तमान सीएम है। तो हाल ही में किस राज्य ने नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन यानी एनआरसी जारी किया है? तो ये किया असम गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ तकनीकी सहयोग में निवेश के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, संयुक्त अरब अमीरात के साथ। ठीक है, यानी ऑप्शन डी राइट। देखिए दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ब्रिज नई दिल्ली में भारत और संयुक्त अरब अमीरात के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने भारत के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है और यह साझेदारी दोनों देशों के लिए अगले दशक के दौरान आर्थिक लाभ में अनुमानित 20 अरब अमेरिकी डॉलर का अनुमान लगाएगी। दोस्तों आपको बता दें कि जो भारत में वर्तमान में वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं सुरेश प्रभु ने की उपस्थिति में समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया गया है। ठीक है, और बात करें दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात की, तो यहाँ की राजधानी है अबू धाबी और मुद्रा है संयुक्त अरब अमीरात दरहम। ठीक है, दिरहम है। तो भारत ने किस देश के साथ तकनीकी सहयोग में निवेश के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? संयुक्त अरब अमीरात के साथ किया है। और इसमें भारत की तरफ से जो तो किसने किया हस्ताक्षर? जो भारत के केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं सुरेश प्रभु जी ने किया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में मिशन सत्यनिष्ठा का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों हाल ही में मिशन सत्यनिष्ठा का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारतीय रेलवे द्वारा। ठीक है, देखिए दोस्तों, भारतीय रेल ने राष्ट्रीय रेल संग्रहालय नई दिल्ली में आयोजित एक दिवसीय समारोह में मिशन सत्यनिष्ठा और सार्वजनिक प्रशासन नैतिकता पर एक कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस तरह के पहले इवेंट में जो भारत के केंद्रीय रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल ने कार्यक्रम में अधिकारियों और पर्यवेक्षकों को शपथ दिलाई है। इसके अलावा आपको बता दें कि रेलवे बोर्ड को जो चेयरमैन है वर्तमान में अश्विनी लोहानी ने पहली बार इस तरह के इवेंट का उद्घाटन किया है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? सत्य मिशन, सत्यनिष्ठ मिशन का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य दोस्तों सभी रेलवे कर्मचारियों को अच्छी नैतिकता को अनुकरण करने और कार्य कार्य पर अखंडता के उच्च मानकों को बनाए रखने की आवश्यकताओं के बारे में संवेदनशील बनाना है। ठीक है, क्या उद्देश्य है इसका? सभी रेलवे कर्मचारियों को अच्छी नैतिकता का अनुकरण करने और कार्य पर अखंडता के उच्च मानकों को बनाए रखने की आवश्यकता के बारे में संवेदनशील बनाना है। तो वर्तमान में भारत में केंद्रीय रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी हैं। और एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि वर्तमान में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन कौन है? तो वो है अश्विनी लोहानी जी। ठीक है, कहाँ पे समारोह हुआ है ये? नई दिल्ली में। ठीक है, तो दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय रेल जो है तो इसका जो राष्ट्रीयकरण कब किया गया था भारतीय रेलवे का? 1950 में जो तो भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। वर्तमान में भारतीय रेल में कितने जोन हैं? सत्रह जोन है दोस्तों, ठीक है, सत्रह जोन में है। तो हाल ही में मिशन सत्यनिष्ठा का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया भारतीय रेलवे द्वारा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, यासर डोगू इंटरनेशनल में बजरंग पूनिया ने कौन सा पदक जीता है? तो यासर डोगू इंटरनेशनल में बजरंग पूनिया ने दोस्तों स्वर्ण पदक जीत लिया, गोल्ड मेडल जीत लिया है। देखिए दोस्तों, कुश्ती में बजरंग पूनिया ने अपना दूसरा अंतर्राष्ट्रीय स्वर्ण जीत लिया है, जबकि दोस्तों संदीप तोमर को तुर्की के इस्तांबुल में यासुर डोगू इंटरनेशनल में रजत पदक से संतुष्ट होना पड़ा है। ठीक है, इनको रजत पदक से संतुष्ट होना पड़ा। इसके अलावा रैंकिंग इवेंट में पहलवान महिलाओं द्वारा जीते गए सात पदकों सहित कुल दस पदकों के साथ लौटे। विकी ने संतावन किलोग्राम में कांस्य पदक जीता है। ठीक है, और दोस्तों बात करें तुर्की की, तो तुर्की की राजधानी अंकारा और मुद्रा है तुर्की लीरा। और दोस्तों आपको बता दें कि बजरंग पूनिया ने जॉर्जिया में तबलिसी ग्रांड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीता है। तो यासर डोगू इंटरनेशनल में बजरंग पूनिया ने कौन सा पदक जीता है? इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, जबकि संदीप तोमर ने इसमें रजत पदक जीता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य में दूध मिशन की शुरुआत की गई है? किस राज्य में दूध मिशन की शुरुआत की गई? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा शिलोंग। ठीक है, मेघालय में, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री जो है भारत के राधा मोहन सिंह ने मेघालय शिलोंग में दूध मिशन की शुरुआत किया है और यह मिशन राज्य में दूध व्यापार को बढ़ावा देने के माध्यम से 2022 तक किसान की आय दोगुना करने के केंद्र के लक्ष्य को हासिल करने में मदद करेगा। इसके अलावा आपको बता दें कि राज्य राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम के माध्यम से परियोजना के लिए स्वीकृत राशि कितनी है? 215 करोड़ रुपए। और राशि का उपयोग डेयरी फर्म, सीलिंग सेंटर और दुग्ध पशु खरीद के तहत विभिन्न परीक्षण के लिए लागू किया जाएगा। ठीक है, और इसके अलावा दोस्तों दूध मिशन राज्य को राज्य के अपने उत्पादन के साथ दूध के आयात और प्रतिस्थापित करने में सक्षम करेगा। तो किस राज्य में दूध मिशन की शुरुआत की गई है? तो की गई है मेघालय शिलोंग में। और किसने किया है? केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री राधा मोहन सिंह द्वारा शुरुआत की गई है और इसके माध्यम से 2022 तक किसानों की आय दोगुना करने के केंद्र के लक्ष्य को हासिल करने में मदद करेगा। मेघालय की बात करें तो यहाँ के सीएम है कॉनराड संगमा और राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद। ठीक है, तो ये जानकारी आपको याद रखनी है। ठीक है, तो किस राज्य में दूध मिशन की शुरुआत की गई है? मेघालय में।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, यूनिफाइड कमांडर सम्मेलन 2018 की शुरुआत कहाँ हुई है? दोस्तों यूनिफाइड कमांडर सम्मेलन 2018 की शुरुआत कहाँ हुई है? नई दिल्ली में, यानी ऑप्शन ए राइट। देखो दोस्तों, वर्ष 2018 का दो दिवसीय एकीकृत कमांडरों का सम्मेलन नई दिल्ली में शुरू हुआ है। कहाँ पे? नई दिल्ली में। और यह वार्षिक सम्मेलन दोस्तों तीन सेवाओं और रक्षा मंत्रालयों के बीच संयुक्त मुद्दों पर शीर्ष स्तर पर चर्चा करने के लिए एक मंच प्रदान करता है और ये पिछले वर्ष के स्टॉक लेने और अगले वर्ष के लिए आगे की योजना बताने में सक्षम बनाता है। ठीक है, बता दो दोस्तों, सम्मेलन के दौरान चीफ ऑफ इंटीग्रेटेड स्टाफ की अध्यक्षता में बड़ी संख्या में त्रिसेवा मुद्दों का सामना करने वाली चुनौतियों का समाधान और भविष्य के लिए योजनाओं को विकसित करने के लिए पूरी तरह से विचार किया जाएगा। तो यूनिफाइड कमांडर सम्मेलन दो हज़ार अठारह की शुरुआत कहाँ हुई है? ये हुई दोस्तों नई दिल्ली में। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन है, यूके फ्रांस चैनल तैरने वाले पहले एशियाई युवा कौन बन गए हैं? दोस्तों यूके फ्रांस चैनल तैरने वाले पहले एशियाई युवा बन गए हैं प्रभात कोहली, यानी ऑप्शन बी राइट। देखिए दोस्तों, कॉलेज के छात्र प्रभात कोहली ने, जिन्होंने 16 वर्ष की उम्र में इंग्लिश चैनल पार किया था, वह जर्सी जो कि यूके में स्थित है, ठंडे मौसम में फ्रांस में चपटे पानी में तैरने वाले पहले एशियाई बन गए हैं। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों उन्होंने 25 किलोमीटर लंबी दूरी की समुद्र तैराकी 6 घंटे और चौवन मिनट में तय कर ली है। और बता दें कि उन्होंने सेंट कैथरीन के बैकवाटर के पीछे जर्सी के लाकोब बिंदु से शुरू किया और फ्रांस के नॉर्मंडी तट पर सेंट जर्मिन प्लाज के किनारे को छुआ है। ठीक है, तो यूके फ्रांस चैनल तैर कर पार करने वाले पहले एशियाई युवा कौन बन गए हैं? तो ये बन गए प्रभात कोहली जी। और इस, इन्होंने जो दोस्तों 25 किलोमीटर लंबी दूरी कितने 6 घंटे और मात्र चौवन मिनट में तय कर ली है। ठीक है, तो यूके फ्रांस चैनल तैरने वाले पहले एशियाई युवा कौन बन गए हैं? प्रभात कोहली। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रशियन ओपन बैडमिंटन ट्रॉफी का खिताब किसने जीता है? तो रशियन ओपन बैडमिंटन ट्रॉफी खिताब किसने जीता है? ये दोस्तों सौरभ वर्मा ने, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखो दोस्तों, एकल भारतीय शटलर सौरभ वर्मा ने व्लादिवोस्तोक में रशियन ओपन बैडमिंटन ट्रॉफी जीत लिया है। और दोस्तों उन्होंने खिताब के संघर्ष में जापान के कोकी वाटानवे को हराया। किसको हराया है? कोकी वाटानवे को। इसके अलावा आपको बता दें कि सत्र का पहला खिताब उन्होंने 2016 में चीनी ताइपे मास्टर जीता था और उसी वर्ष बिटबर्गर ओपन में उपविजेता रहे थे। ठीक है, और बता दें दोस्तों मिश्रित युगल में रोहन कपूर और कुहू गर्ग की जोड़ी फाइनल में व्लादिमीर इवानोव और मिन क्यूंग किम की रूसी कोरियाई टीम के खिलाफ उपविजेता रही थी। रूस की राजधानी दोस्तों मास्को और मुद्रा है रूसी रूबल। तो रशियन ओपन बैडमिंटन ट्रॉफी खिताब किसने जीत लिया? ये जीत लिया सौरभ वर्मा ने। अब देख लेते हैं दोस्तों जो कल का आंसर, कल मैंने क्वेश्चन पूछा था तो उसका आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए ओडिशा। मैंने क्वेश्चन पूछा था कौन सा राज्य अपना स्वयं का खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू करेगा, तो इसका राइट आंसर था ओडिशा। तो लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन, आज का सवाल है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया गया है?
दोस्तों, आपको बताना है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया गया। ऑप्शन आपके सामने है। यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर निश्चित रूप से पता होगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे दोस्तों, मैं सभी के कमेंट रीड करता हूं और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, उससे आप मुझे पता चले एक्टिव रहते हैं और सपोर्ट करिए, ठीक है। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं उन सब चैनल को Subscribe करके ही जाएँ। और आप हमारे Facebook page को ज़रूर Like कर लीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे नोट्स मिलते हैं। telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। यदि आपको कुछ भी सवाल या सुझाव पूछना हो Instagram पे हमें follow कर सकते हैं, Online Study Point के नाम से आईडी Instagram से सर्च करके, या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी तो आप वहाँ से भी follow कर सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो Like करके जाइएगा और आप इसे ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय बाय।